है इसे तफान नीराच्टोपडा बारत के वह हैं उत्रीम लग पर लगभध और अपने डिकीन से द करते हैं तो जो बंद ये अ्तनी कर सकते हैं किसी बी दूसी कांपी के साथ इंडिया ने जितना बजट रखा और जितना वो करें यहां पे फिसिलेटीज नहीं है दूसरी सबसे बड़ी चीज यह है कि हर स्पोर्ट्समें या स्पोर्ट्स के अंदर जब तक आप पैसा नहीं लेकर आएंगे उस वक्त तक आप आप एक्सपेक्ट ना करें कि कोई भी आप किसी में एक्सानियों को बहुत जादा जाता है बहुत जाएंगे नौजवान यह दो हजात दस ऑनवर्ड बाकाइदा उन्होंने इंको ट्रें किया इन पे इन्वेस्ट किया अब जाके उसके रिजल्स नजर आ रहे हैं तो अग अब डाइमन्ड बॉइब बन चुके हैं उन्होंने जूरिक्स के अंदर हो रहे है उलंपिक गेम में उन्होंने सबसे फर्च नमबर पर अपना रेंक लाकर के उन्होंने भारत के लिए डाइमन्ड मेडल उन्होंने अपने नाम कर लिया है दोस्तो भारत के खिलाडियों ने इस समय भारत के लिए बहुत ही बड़े बड़े तिहांस रचे हैं और भारत की जितने भी लड़किया खेले जो खिलाडिया है उन्होंने भी कॉमन वेल्थ गेम में हो रहे खिलाडियों ने बहुत ही अच्छा पर्दरसन दिया जो कि भारत खिलाडी थे और उन्हों ने उसमें भारत का नाम रोसन किया है फिर से एक बन नीरच चोपड़ा ने भारत के लिए एक ऐसा काम कर दिखाया जिससे भारत को हमेशा उनके उपर घर होगा दुस्त्तों पाकिस्तान की वीडिया हिए वह मेंसे भारत की कम्याबी पर चिकती है और देखते हैं आज कि आज क्या कर Thai की मीडिया देखते पूरा वेडियो और मीलता आपसे के लाश्मा इंडियाни kicking pr pad कर किए इस तफ़ां नीरच चोपडा जीयुरिक में जिस तरह से उन्होंने पहले गोल्ड विन किये और अब डाइमंड ट्रोफी विन की है इंडिया को अलम्पेक्स चार बना दिया है कि क्यूं इंडिया अपनी स्पोर्ट्स में अलम्पेक्स में इतना आगे जा रहा है उसके बरक्स अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस चोपड़ा ने तारी रकम कर दी है गोल्ड मेडलिस नीरी चोपड़ा पहले इंडियन है जिन्होंने डाइमेंड लीक की ट्रोफी अपने नाम कर लिए 88.44 मीटर सक भाला फैंक मेरिट पर ही ले किया आते हैं यह इसलिए ग्रोथ पर ग्रोथ जाए जारे आने वाले वक्तो जिस तरह से उनकी कोचिंग है हमारे कोच चीज को भी चाहिए कि देखें जो हमारे अंदर फॉल्स वगारा आ रहे हैं जो चीजे आ रही हैं वो अपनी वो कमिया दूर करें और इंशाला फिर हम भी इसी तरह आइसा इसा तरकी की तरफ जाएंगे कि मैं बाहर भी रह किया ह कि वहाँ पाकिस्तानियों को बहुत ज़्यदा डिग्रेट किया जाता है नीरेज बहुत अच्छा प्लेयर है उसको सारी दुनिया अप्रिशेट करती है मेरे कहने या ना कहने से तो कोई खास फरक नहीं पड़ेगा तो नीरेज तो वर्ल डैवल का एक प्लेयर है तो उसके के लिए हमारी अच्छी ख्वाइशाथ है उसके रेली वांट टू कंग्रेचुलेट हर कि वह अगर हमारे यहां पर फिसिलिटीज नहीं है दूसरी सबसे बड़ी चीज यह हर स्पोर्ट्स मैं या स्पोर्ट्स के अंदर जब तक आप पैसा नहीं लेके आएंगे उस वक्त करूं हें कि ऊछी सबस्क्राइब वाइब कर सकते हैं की सबस्के अफिके वाइब सब्सक्राइब ट्हें हो हमें कोंग्रेट करना चाहिए और एप्रिशियेट करना चाहिए और आगे बढ़े और हमें कि भी कुछ सीखना चाहिए इन सब चीजों से कि हमें भी आगे बढ़ना है as a human being as a neutral person मैं एको कोई और से कि इस खुशी हो थी यार इससरी की पर्सनेलिटी इस को देखे पाक्सामे में इस गेम के बार में किसी को पता ही इनये प्लव से पूछेंगे वह आप कहेंगे नहीं मुझे इस बनिल्मी इन है सब से पहले जीत अई जीत अनाम कर ली है पहले है इंडियन ह तो गोट अपना इतनी मेंदि आपना इतनी डेडिकेशन दे रहा है तुसकी बनती है पर वह इतनी बड़ी जीत तो डिज़र्व करते हैं यह एक बहुत बड़ी एचीमिन है जैसे हमारे अर्षद नदीम साहब थे उन्होंने भी इस गेम में इसा लिया और उन्होंने भी गौल मिले लिए लिए था था वैसे मेरा यह प्रिस्पेक्टिव है कि कि सब्सेट Kalau ग्राथ क्यों सरुप गोच चर्दाटी में इसंदूरिम आपने हram ऐसा conduct ale तो तो हमें चाहिए कंश हम उसे भी आप्रिस करें जैसे कि Wherever G प्रफॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फ बहुत बड़ी चीवमेंट है इसके लिए मुझा है कि हम भी अपने मुलक में इस गेम को पर मोड करें इस पर हम बचों का स्कूल में और गेम मतलब के एक पूरा सैट अप सैट अप बनाएं के इस गेम पर जाए-जादा मेनत हो और हम भी आ गया है हम भी जीते हैं गोल्ड मै कि वो एतलीट हैं सिर्फ भारत में सिर्फ इंडिया ने नीरा चोपड़ा के ओपर लगभग पाकिस्तानी चार करोड रुपए खर्च किया हैं उनकी ट्रेनिंग के ओपर किसी भी दूसी कांट्री के साथ इंडिया ने जितना बज़ट ट्रका और जितना वो खर्च करें हम अपनी जो भी लिमिटेड बजट या अपने लिमिटेड सोर्सिस के अंदर हमारे पास पाकिस्तान में खर्च किया जाता है जो भारत में जो अब ये लोग मेडल्स जीत रहे हैं वहांकी खवातीन और वहांके ये नौजवान ये 2010 अन्वर्ड बाकाइदा उन्होंने आइडेंटिफाई किया इनको ट्रेन किया इन पे इन्वेस्ट किया अब जाके उसके रिजल्ट्स नजर आ रहे हैं तो अगर हम आपको चाइना के बराबर समयते हैं उसे उपर को निकल गए और पाकिस्तानी स्पोर्ट नीचे से नीचे चली गई तो वीडियो में आप लोग ने देखा कि किस तरह से जो पाकिस्तान की मीडिया है वो इसमें नीरत चोपड़ा की सराहना कर रही है और कह रही है कि अगर ह अगर अगर अच्छे से अगर ट्रेनिंग देते हैं हमारे खिलाडियों को तो हम लोग भी बेसक अपना नाम रोशन करेंगे लेकिन पाकिस्तान के अंदर में ऐसा कभी हो नहीं सकता क्योंकि वहां की जो कोच है वह अपना पेट भरने के लिए खिलाडियों का टिफिन तक के लिए बाइ बाइ